नमस्कार मित्रो, आज हम लोग जानेंगे इवियोन कैपसुल से क्या फायदे हैं, क्या नुक्सान हैं और इवियोन कैपसुल का किस प्रकार सही उप्योग किया जा सकता है तो मैं आपका दोस, डॉक्टर ग्यानेंचा, आप सभी का स्वागत करता हूँ, मनोचकित्सा क्लेने जबलपुर में मित्रो, इवियोन के विशे में जानने से पहले, हम सबसे पहले उसके मॉलिक्यूल के विशे में एक ब्रिट जान करें ले लेते हैं इवियोन, जिसमें जो मॉनिक्यूल होता है, जो कैमिकल होता है, वह होता है टोकोफेरॉल एसीटेट अब ये जो इवियोन हमें मिलता है, ये अलग-अलग मिलिक्राम में मार्केट्स में अबलेबल है most commonly जैसा कि मैंने Evion कहा यह मर्क का कैप्सूल है जो बहुत commonly used होता है यह Evion दरसल विटामिन E होता है या more precisely मैं कहूं तो हम विटामिन E का एक भाग इसे माल सकते हैं तो मैं तो हम लोग Evion पे क्यों बाते कर रहे हैं क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि Evion का इस्तामाल बहुत ही commonly लोग कर रहे हैं और अलग-अलग तरीकों से कर रहे हैं और ली बाइमाउट ले रहे हैं Evion कैप्सूल के अंदर पाए जाने जो वाला तेल है उसका भी प्रयोग करते हैं बालों में लगाने के लिए अपने नाकुनों में लगाने के लिए तो ये तो आप समझ गया होंगे कि most common use जो हो रहा है Evion का वो हो रहा है hair fall को रोखने के लिए और skin को तरो ताजा रखने के लिए ग्लो करने के लिए क्योंकि Evion दरसल या vitamin एक antioxidant की तरह काम करता है सरव सब तो मैं अगर कहा जाए तो हमारे सरीर में जो भी oxidative stress बनता है आप polluted air लेते हैं, polluted water लेते हैं या day to day में आपके body में जो oxidative stress आता है free radicals बनते हैं उनको समाप करता है, उनको खतम करता है दरसल टोकोफेरोल जो होता है, वो अपने hydrogen atom को free radical को donate करता है और उसके harmful effect को खतम करता है तो mean function अगर हम कहें कि Evion का क्या होता है तो Evion और vitamin E works as antioxidant अब antioxidant के तरह काम करेगा, तो मतलब ये है कि cell damage को body में रोकेगा अब इस cell damage को रोकेगा, तो cell की जो उम्र है वो बढ़ेगी इसलिए इसका प्रियोग बहुत जादा आजकल anti-aging cream में किया जाता है अब Evion लेने के जोरत क्यों पढ़ती है, देखे, Evion लेना कोई recommendation नहीं होता है WHO किसी भी तरीके से vitamin E को किसी भी oil में या अन्य किसी dietary product में fortify करने के निर्देश नहीं देता है इसका मतलब ये है कि हमारे सरीर में vitamin E की कमी rare होती है vitamin E जो होता है वह एक fat soluble vitamin होता है अब mostly cases में जिनमें vitamin E की कमी देखी गई है उसका मुख्य कारण vitamin E का कम consumption ना होके बलकि vitamin E का GI tract से absorption में problem में है मतलब vitamin E जो कि fat में soluble होता है और fat soluble vitamin है तो वह fat में मिलके body में absorb होता है और body में भी fat में accumulate होता है तो होता यूँ है कि जो enzymes हमारे body में fat को digest करने के लिए important है यदि वह सरीर में deficient है खासकर pancreas से निकलने वाले enzymes गॉल ब्रेडर से निकलने वाला fluid अगर गॉल बेडर में problem है या pancreas में problem है तो होगर chances है कि vitamin E का absorption कम होगा ऐसे cases में vitamin E के supplementation के जोरत होती है और भी कुछ चन्द cases हैं जिसमें hereditary problem होती है genetic defect होता है जिसमें vitamin E का supplementation लेना होता है और कुछ conclusive disease है जैसे cystic fibrosis हुआ उसमें vitamin E का supplementation required होता है अब vitamin E को यदि लें तो कैसे लें तो मित्रों मैं आपको बता दो कि vitamin E को या evion को कभी भी without doctor recommendation ना लें कारण कारण बिल्कुल इसपस्त है कि vitamin E के बहुत सारे रोल अभी तर जानकारी में नहीं है कुछ एक ही cases ऐसी होता है जिसमें vitamin E के supplementation के आविशक्ता पढ़ती है vitamin E का बहुतायत में दुरूपयोग किया जाता है या सोच के कि या antioxidant है तो इसको लेना बहतर होगा लेकिन किस प्रकार से लेना है किस dose में लेना है किस व्यक्ति में हम इसे दे सकते हैं इसका निर्धार्ण आपका doctor बहतर कर सकता है उसका कारण क्या है तो अब आप जाएं कि main warning अगर कोई फिर भी लेना ही चाहता है कि लिए साब हम तो vitamin ही लेंगे तो ये अपने दिमाग में अच्छे से रख लें कि कुछ एक केसे में तो आप गलती से भी vitamin E का बिना किसी doctor के सेवन ना करें वो condition कौन से है यदि active dating disorder है कोई भी जैसे पैप्टिक अलसर हुआ या अलसरीन कोलोन हुआ अलसरीन रेक्टम हुआ या यदि आप कोई ऐसी गोली का सेवन कर रहे हैं जो कि आपके कौन को पतला करती है जैसे एस्परीन हुआ वार्फरीन हुआ या हिपरिन आपको चल रहा ह तो इन केसे में तो आप विटामिन E का प्रयोग बिल्कुल भी स्वदह ना करें क्योंकि ऐसे केसे में विटामिन E कई बार इनके एक्संस को और बढ़ा देता है जिससे बिणी के खत्रे बढ़ जाते हैं और कुछ ऐसे केस हैं जैसे ये बिल्कुल पाया गया है कि टैमोक् है इनका जो ब्लड कंसंट्रेशन है वो गिर जा ठीक इसी प्रकार चुकि मैंने बताया कि विटामिन E एक एंटी ऑक्सिडेंट होता है तो आपके बाड़ी के ऑक्सिडेटिव स्ट्रस को कम करके ओवर ओल ये बाड़ी की इम्मुनिटी को बढ़ाता है पुस्ट अप करता है मतलब एक व्यक्ति की रोग प्रतिरोधा च्छमता को मजबूत करता है और उसकी इम्मुनिटी को डेवलब करता है लेकिन कई कंडिशन ऐसे होते हैं लोगों में खासकर इस्ट्रियों में ऑटोर्म्यून डिजीज जो बहुत किसम के होते हैं SLE होते हैं कुछ किसम के आर और ऐसे एंटिबॉडी प्रोड्यूस करती है जो स्वैम के बॉडी के सेल्स को डेमेज करती है तो ऐसे आटो इम्मून कंडिशन में इम्मून सिस्टम को थोड़ा सप्रेस करने के आविशकता होती है लेकिन जैसा मैंने कहा कि EV-on इम्मूनिटी को बढ़ाता है तो यह जो इम्मून साप्रेसंट है जيससे साइक्लोसपोरिन है और अनि भी इम्मून साप्रेसंट आते हैं वो अपना काम नहीं कर पाते और इस इस्थिती में जो व्यक्टी है जो आटो इम्मून डिजर्स सेग्रसित है उसका रो और भी बढ़ जाता है सोर्स क्या है विटामिन ए यदि कोई व्यक्ति इवियों नहीं लेता है, तो what is the most common source of vitamin E? Most common source होता है, वो plant origin का होता है, sunflower oil होता है, peanut oil होता है, अन्य किसम के oils होता है Animal source हैं, लेकिन उससे vitamin E relatively कम मिलता है जो recommended dairy allowance है, vitamin E का वो लभभग 15 mg पढ़ने होता है मुख्य उप्योग जो vitamin E का होता है, वो skin glowing में होता है आप देखें कि बहुत सारे skin expert आपको evion लेनी के सलाह देते हैं साथी साथ glowing skin के अलावा कई बार वो सलाह देते हैं कि अपने scar के area में आप vitamin E oil अप्लाइ करें जिससे healing process कपी बहतर हो जाती है सोरियासिस के cases में, एकजीमा के cases में जिसमें इचिंग बहुत जादा होती है या dry skin में जिसमें इचिंग की possibility जादा होती है उसमें भी वो vitamin E oil का परियोग करने का देश देते हैं लेकिन एक बात का आपको ज़रू ख्याल रखना है यदि आप अपने skin पर vitamin E oil या avion के oil का परियोग करने वाल है तो सबसे पहले e-vion या vitamin E oil जो आप ले रहे हैं उसको अपने हाथों पर लेके आपने गर्दन की जो मुलायम तचा है उस पर राग को लगा कर आप छोड़ दीजे और सुबह तक उसको छोड़ दीजे सुबह देखे यदि वह skin बिलकुल unaffected है उसमें किसी किसम की कोई eaching नहीं हो रही है कोई redness नहीं हो रही है किसी किसम का कोई rashes नहीं आ रहा है तो इसका मतलब यह है कि you are not allergic और hypersensitive to vitamin E oil और evion ऐसी परिस्थिति में आप अपनी त्वचा पर उसका प्रयोग कर सकते हैं hair fall को रोखने के लिए भी उसका प्रयोग किया जाता है hair roots पे जिससे hair fall में भी कमी आती है अब एक सवाल यह उखता है कि क्या vitamin E का प्रयोग लंबे समय तक लगातार किया जा सकता है तो इसका answer है नहीं बिलकुर नहीं पहले तो आप doctor Salah के बिना इसका प्रयोग ना करें यदि उसके बावजूद भी आप करना ही चाहते हैं तो याद रखें कि vitamin E का निरंतर लंबे समय तर उपयोग नहीं करना चाहिए उसमें gap करना चाहिए इंटरवल करना चाहिए क्यों क्योंकि मैंने सुरू में ही बता है कि एक fat-soluble vitamin है तो आपके सरीर में इसका जमाव होता है accumulation होता है fat cells में और ऐसा होने पे यह संभव है कि एक दिन उसकी मात्रा इतनी आपके सरीर में बढ़ जाए कि उससे आपको vitamin E के toxicity हो जाए vitamin E के overdose का जो मुख्य लक्षण होता है वह होता है पेट में cram का आना या discomfort का feel होना nausea का feel होना vomiting का सा feel होना diarrhea का होना और बहुत अधिक ठकावट का मैसुज होना तो यदि आपको ऐसे लक्षण आए तो ये संकेत हो सकते हैं कि आपके सरीर में vitamin E toxicity के picture बन रही है तो सचेत रहें और vitamin E का या evion का कभी भी लंबे समय तक बिना doctor E parameters के उपियोग ना करें उमीद करता हूं मित्रो कि आपको मेरा ये information पसंद आया होगा और आप इसे निशित तौर पर ने भी लोगों से सेर करेंगे जिनको जानकारी प्राप्त होगी कि यदि evion लेना है तो कैसे लेना है और किन परिस्तितियों में हमें evion बिर्कुल भी नहीं लेना है मैं इस परकार के अन्य जानकारी वाले वीडियो आपके पास लाता रहोंगा आप समय गही है कि आप इन वीडियोस को ज़्यादा ज़्या करें थैंक यू